आप सभी को नमस्कार, सिप्तंबर माह के करेंट अफेर्स के अंतरकत एक बार फिर से मैं आप सब का स्वागत करता हूं और सिप्तंबर माह के करेंट अफेर्स को हम देख रहे हैं और आप जानते हैं कि दिपाउली की चुट्टिया इन दिनों चल लही हैं तो थोड़ी सी आपकी कक्षा परभावित हुई है लेकिन उस दौरान हमने सिप्तंबर माह के करेंट अफेर्स को आप तक पहुंचा कर जो कमी थी उसको दूर करने का प्रयास किया है तो एक मिनिट का बेट कर लेते हैं सारे लोग उपस्तित हो जाएं जिसे हम अपनी चर्च जाताँ. अब चर्चा को आगे बढ़ाते हैं आज का पहला प्रष्ण है क्रिषिल एक अंतर राश्ची एजनसी है इसने हाल ही में Small संकुचन का इस बार में आपको प्रश्चो पहले बात क्रिषिल ने मय में एक बार में इन्हों बताया था कि 5 प्रुटिसथ का संकुचन होगा लेकिन अब बरतमान समय में सप्तम्बर मामें इन्होंने नया आकडा दिया वहाक जा कितना है । भारत की जी डिप कितनी संकुचित होगी ये आपको बताना है और आपको बता दें 1950 के बाद से 1950 के बाद से यह सबसे ज़्यादा संकुचन आपको देखने को मिलेगा बताएं किरसिल की रिपोर्ट के अंसार तो इन में से कौन सा सही है वो आपको बताना है नौ परतिशत आठ परतिशत दस परतिशत या साथ परतिशत बताएं ध्यान से पढ़िए इसके बाद जबाब दीचे चले इसका सही उत्तर है नौ परतिशत किरसिल ने हाल ही में बताया कि भारत की जो GDP है वो 2020-21 में नौ परतिशत तक संकुचित होगी अब इस तरह के प्रशन क्या महत्पूर होते हैं जैसे मई में दूसरा आकड़ा था आप सितंबर में आकड़ा बदल गया तो जब भी आप परिक्षा देने जा रहे हो तो लेटेस्ट क्या आकड़ा आया है इस तरह के संस्थाओं का बैस्विक संस्थाओं का वो आपको द परकार ने रक्षा छेत्र में स्वताह मंजूरी के माद्यम से कितने प्रतिसत तक प्रतेक्ष विदेशी निवेश को मंजूरी परदान की है आपको बताना है FDI जिसको आप बोलते हैं प्रतेक्स बिदेशी निबेश कितने प्रतिसत तक की मंजूरी दी गई है या आपको बताना है कितने प्रतिसत तक की मंजूरी दे दी है भारत सरकार ने या आपको बताना है किस छेत्र में रक्षा छेत्र की बात हो रही है यह भी आपको ध्यान में रखते हुए चलना है चलें विकल्प आपके सामने 49 परतिसत 74 परतिसत 65 परतिसत या 7 परतिसत कौन सा सही होगा यह आपको चुनाव करना है और यह बहुत ही महात्पूर्ण प्रेश्ण है आपको बता दें कि भारत सरकार ने विदेशी निवेशकों को आकर्शित करने के लिए एक कदम उठाया है और जो अब निवेश था एफडियाई निवेश रक्षा छेत्र में उसको सत परतिसत कर दिया गया है सत परतिसत निवेश रक्षा छेत्र में एफडियाई का हो गया है और इसमें आपको एक चीज याद रखना है इसमें वह उन्चास परतिसत है जिसको स्वताह मंजूरी मिल जाएगी किसी भी परकार की मंजूरी की जरूरत नहीं है उन्चास परतिसत तक लेकिन यदि उन्चास परतिसत से ज़्यादा कोई निवेस आता है उन्चास परतिसत से ज़्यादा कोई निवेस आता है तो यहाँ पे सरकार की मंजूरी लेना आवस्यक होगा ठीक है यह भी आपको याद रखना है कि उन्चास परतिसत से ज़्यादा कोई भी निवेस होता है तो वहाँ पे सरकार की मंजूरी लेना जरूरी है उन्चाज प्रतिशत तक के निवेस में सरकार की मंजूरी नहीं लेनी है ठीक है चले आगे बढ़ते हैं अगला है 17 सब्तमबर 2020 को वालमार्ट आप कंपनी जानते होंगे वालमार्ट फाउंडेशन ने खेती में लगी महिलाओं की इस् यह मतलब वालमार्ट जो है वो जो महिला किसान है उनके लिए और किसान जो भी खेती में कारे कर रहे हैं उनकी आय इक को बढ़ाने के लिए कुछ बित्तिय सहायता दिया है वालमार्ट ने वह कितना दिया है वो आपको बताना है तीन दसमाल पाँच मिलिन डॉलर पंदरा मिलियन डॉलर या 10.5 मिलियन डॉलर इसमें से कितनी सहायता वाल मार्ट ने दिया है ये आपको बताना है तो आपका समय सुरू होता है अब बताएं 10 सेकंड का समय है आपको बताना है कि वाल मार्ट ने कितनी सहायता दिया है चलें बताएं कितनी सहायता दिया है चले आपको बता दें कि ये दो NGO हैं गैर सरकारी संगठन है एक का नाम है टैनेजर और दूसरा का नाम है पैरेडन इन नहीं दो संस्थाओं के माध्यम से वालमार्ट किसानों को और जो हमारी महिला किसान है उनको मदद बित्ती मदद उपलब्द कराएगा तो आपको बताना है आपको अपने उत्तर का चुनाव करना है चले अब मैं बता देता हूं इसका सही उत्तर है चार दसमल परमंत्र मंदली समित ने पावर गृड कार्परेशन आफ इंडिया की सहाय कम्पनियों की परिसंपत्यों के मौदरी करण को मंजूरी प्रदान की है पहले ब्लॉक में पावर गृड कितनी रासिसे अधिक के सकल ब्लॉक के साथ परसंपत्यों का मौदरी करण करेगा अब आपको बताना है कि जो पावर गिरिड है वो पहले ब्लॉक के अंतरगत कितनी परसंपत्यों का मौदरी करण करेगा कितनी करोण तक के यह आपको बताना है तो बताएं इन में से कौन सा सही है या आपको बताना है इसको सही उत्तर है 7000 करोन रूपे C विकलप आपका सही उत्तर है ठीक है तो इसको भी note down आपकार सकते हैं अगला प्रशन स्वेतंबर 2020 में निजी छेत्र की परमुख जीवन भीमा कमपनी बजाज एलियांस लाइफ एंसोरेंस कमपनी लिम्टेड ने किसे अपना नया ब्रांड एंबेस्टर बनाया है। कलमान खान या आईसमान खूराना और आपको बता दें बजाज एलियांस की दिबात हो रही है तो तपन सिंगल इसके परमुख हैं CEO हैं यह आपको पता होना जीज़ तपन सिंगल यह बजाज एलियांस के CEO हैं यह भी जानकारी आपको होनी चाहिए चले बताएं किसको बनाया है ब्राण्ड अम्बेस्टर ये आपको बताना है चलें आपकी जबाब आने चाहिए इसका सही उत्तर है आईसमान खुराना आईसमान खुराना को इन्होंने अपना ब्राण्ड अम्बेस्टर बनाया है किस कंपनी ने दुनिया की सबसे बड़ी सौर उर्जा उत्पादन संपत्ति धारक का अस्थान प्राप्त कर लिया है इसमें से कौन सी कंपनी है जिसने सौर उर्जा उत्पादन संपत्ति धारक का जो अस्थान था उसको पीछे छोड़ दिया मतलब अब तक की सौर उर्जा क Limited या उप्युक्त में से खोई नहीं कौन सी company अब बरतमान समय में सोर उर्जा के छेतर में सबसे अग्रणी company बन गई है यह आपको बताना है और उसने पीछे खोड़ा है अडानी समուग को पीछे छोड़ा अडानी समूख को पीछे छोड़ते हुए यह सबसे सर्वस्रेष्ट कंपनी बनी है इस चेत्र में यह आपको बताना है कि कौन सी कंपनी है बताएं A, B, C, D में से कौन सा है आपको बताना है इन चारों में से कौन सा है आपको अपना जवाब देना है चले ध्यान से पढ़िएगा इसके बाद जवाब दिजे और सब्तमबर मा में आप कहीं न कहीं से करेंट अफिर्स तो पढ़ते रहोंगे तो निश्य तुरुप से प्रस्णों के जवाब आने चाहिए चले नहीं जानकारी है तो आपको बता दें उपियुक्त मेंसे कोई नहीं हिन मेंसे कोई भी कंपणी नहीं है इसका नाम है मेर कॉम मेर कॉम नामक कमपनी है मेर कॉम कैप्टल नामक पूरी इसका नाम है मेर कॉम कैप्टल नामक जो कमपनी है ये सौर उर्जा के छेतर में सबसे बड़ी कमपनी हो गई है और इसने अडानी समूग को पीछे छोड़ दिया है अगला प्रश्न, 29 अगस 2020 को किस देश ने भारत के लाखों ग्रामीड किसानों और अपने यहां की फूड इंडरस्टी के बीच अंतर को कम करने के उद्देश से एगरी ओटा नामक एक नई तकनिक आधारित जिन्सकारोबार e-mark fret platform की सुरुबात की है कमपनी का नाम तो इसने देश दिया किस देश ने किया है UAE, इरान, स्रिलंका या सौधिय अरबिया या आपको बताना है और येदि आपको याद होगा कि भारत से पहली बात बनारत से सब्जियों का निर्यात किया गया था एक सहर को खाड़ी देशों के तो येदि आपको याद है तो आप उससे जोड़ कर इसका जबाब निकाल सकते हैं चले बताएं इनमें से कौन सा सही होगा बताएं और आपके बता दें कि इसके माद्यम से जो भारतिय किसान हैं उनको सीधे उस देश की कमपनी से जुड़ने का आउसर प्राप्त होगा जो विचवलियों की भूमिका थी विचवलियों की भूमिका को समाप्त होगी और निश्चित रूप से जो किसान है उनकी आय को बहतर करने में भी इससे मदद मिलेगी और आपूर्तिस रिंखला में भी सुधार हो सकेगा तो बताएं कौन सा देश ऐसा है जिसने एगरी ओटा नामा की एक नई तक्निक आधारी जिन्सकारोबार बिक्सित किया है तो आपको बता दें इसका उत्तर है संयुक्त अरब अमीरात ए यू ए इसका सही उत्तर है ठीक है और यू ए की मुद्रा है य आप जानते हैं इसके साथ साथ राजधानी है अबुधा भी इतनी बेसिक जानकारी है जो आपको पता होना चाहिए चलें पांच सेप्तमबर 2020 को केंद्रिय बित्त और कारपोरेट मामलों के मंतरी निर्मला सीता रमण ने ब्यापार सुधार कार योजना के तहत कारोबारी सुगमता के आधार पर राजों की रैंकिंग जारी की है और को था संस्क्रण था चौथा संस्क्रण था किसकी कारोबारी सुगमता जो रैंकिंग है उसके चौथे संस्क्रण की बात यहां पे हो रही है और बोला जा रहा है कि इनमें से कौन सा सही है तो आपको जहां पे आ गुजरात को सीर सास्थान प्राप्त हुआ दूसरा कह रहा है इसमें उत्तर प्रदेश को दूसरा अस्थान प्राप्त हुआ तीसरा कह रहा है व्यापार सुधार कार्योजना के आधार पर राज्यों की रैंकिंग तै करने का काम बर्ष 2015 में सुरू किया गया था इनमें से एक सब्सक्राइब इसको यह आपको पता होना माहत्पूर्ण रैंकिंग महत्पूर्ण रैंकिंग मारत रंकिंग में छाह कारोब मैं आपको देता हूं जो है 2015 से हुई थी आ leveraging हॉदो कि यहेरा कतन से में आपको बता देताओं कि सुरुवाद 2015 से खुई थी क्योंकि तभी तो ये इसका चौथा संस्क्रण होगा भाई आप आसानी से लगा सकते हैं बात किया जारा चौथा संस्क्रण तो 2020 में ये चौथा संस्क्रण है तो 2015 से इसकी सुरुवात की गई थी क्योंकि 2020 में जारी की गई है लेकिन ये 2019 की रैंकिंग है 2019 के आकड़ों के अधार पे ये बोला जा रहा है चले आपको बता दें कि इन में जो गुजरात है गुजरात टॉप पे नहीं था बलकि यहाँ पे टॉप पे था आंद्र परदेश आंदर परदेश इसमें टॉप पे था उत्तर परदेश दूसरे अस्थान पे था सत्य है और सरबाधिक सुधार जो दिखाया था वो उत्तर परदेश में दिखाया था क्योंकि पिछली रैंकिंग में उत्तर परदेश का अस्थान बराहवा था और इस ranking में उत्तर प्रदेश का अस्थान दूसरा हुआ है तो सबसे ज़्यादा सुधारेद किसी प्रदेश में देखने को मिला है तो उत्तर प्रदेश में आपको देखने को मिला है तो दूसरा आपका सही है, तीसरा आपका सही है सबसे लाश्ट एदियम बात करें तो सबसे लाश्ट इसमें तिरपूरा राज्य है और केंसासित प्रदेशों में एदियम बात करें तो सबसे टॉप पर आपको दिल्ली देखने को मिलेगी ठीक है तो यह आपको पता होना चाहिए कारोबारी सुगमता रैंकिंग की आधार पे क्या कारिकरम हुए है क्या गोशना है हुए है राज्यों में उसकी आधार पे रैंकिंग जारी की जाती है चलें बताएं 24 अगस्त 2020 को नाबाड ने जानकारी परदान करने की और उसमें COVID-19 महामारी से परभावित ग्रामीड छेतर में बिना किसी बाधा के रिंड परवाह सुनिश्चित कराने है तो एक समर्पित रिंड और रिंड गारंटी उत्पाद पेस किया इस समंध में कौन सा सही है मतलब नाबाड जो है जो ग्रामीड छेतरों के लिए कार करता है किसानों के लिए जो कार करता है उसके द्वारा COVID-19 महामारी के दौरान भी ग्रामीड छेतरों में ग्रामीड किसानों को ग्रामीड लोगों को रिड उपलब्द कराने के लिए किस नई ब्योस्था क बनाया गया है और उसके आधार पे इन में से कौन से सही है ये आपको कौन से गलत है कौन से सही नहीं है वो आपको बताना है कह रहा है कि यहां NBFC सूच में बित्त संस्थाओं को सनरंचित बित और गारंटी कारकरम के अनरूप तयार किया गया है दूसरा इस कारकरम के तहत लगहू और मध्यम आकार के सूच में बित्त संस्थाओं को सामुहिक तोर पर प्रदत तरिण पर आंसिक गारंटी प्रदान की है तीसरा प्रारंभिक चरण में 2000 करोंड रूपे का बित पोशन दिया गया है और चोथा इस कारकरम के अंतरगत 28 राज्यों के 605 जिलेव को कबर किया गया है अब इसमें से अदिया आप देखें तो सही क्या है आपको बता दें पहला सही है दूसरा सही है और तीसरा सही है गलत क्या है सी वाला गलत है क्योंकि यहां पे जो धनराश दी गई है नाबार द्वारा वो पचीस सो करोंड रूपे दी गई है ना कि 2000 करोंड रूपे दी गई है अभी आपने क्या देखा कारोबारी सुगमता देखा अब आपको देखना है निर्यात तयारी सुचकांक और इसमें बोला गया है कि निमलिकित कतनों पर विचार करें और आप जब भी कोई सुचकांक देखते हैं जैसे अभी आपने देखा था कारोबारी सुगमता सुचकां और उसमें देखिया कि उसको जारी करने वाला मंत्राले कौन है तो आपने देखा बित मंत्राले निर्मला सीता नर्मन ने जारी किया था और यदि आप इस रैंकिंग को देखें तो इसको नीती आयोग ने जारी किया है तो जो रैंकिंग होती है जो सुचकांक होते है उसमें एक पहलू यह भी महत्पूर्ण होता है कि किस संस्था द्वारा जारी किया गया है वो संस्था भी महत्पूर्ण होती है वो भी आपको पता होना चाहिए तो बताएं इनमें आपको बताएं पहला कहरा है तटिये राज्यों में तमिलनाड सीर्ष पर रहा दूसरा भूम से घिरे हुए राज्यों में राजस्थान का परदसन सर्वस्रेष्ट रहा हिमालई राज्यों में उत्राखंड सीर्ष पे रहा केंद सासित परदेसों में दिल्ली सीर्ष पे रहा इनमें से कौन सा सही है किसके संदर में निर्यात तयारी सुचकांग के संदर में आपको बताना है तो चलें बताएं निर्यात तयारी सुचकांग के संदर में इनमें से कौन से सही है ये आपको बताना है चले बताएं ध्यान से पढ़िएगा फिर बताएगा नहीं पता है तो सुचकांग को नोट कर लीज़ेगा क्योंकि सुचकांग से समंदित प्रस्ण आपकी परिक्षाओं में लगातार पूछे जाते रहे हैं चले ध्यान से पढ़ें फिर जबाब दीजेगा प्रतेक प्रस्ण को ध्यान से पढ़ना है इसके बाद जबाब देना है एक्सपोर्ट प्रेपेर्ड नेस इंडेक्स इंग्लिस में इसको बोलते हैं एक्सपोर्ट प्रिपेर्ड नेस इंडेक्स चले बताएं जबाब दीजेगा चले अब हम बता देते हैं आपको सबसे पहली बात हो रही है तटीय राज्यों में तटीय राज्यों में तमिलनाड सीर्स पे रहा गलत है क्योंकि यहाँ पे गुजरात सीर्स पे रहा तो तटीय राज्यों की यह रैंकिंग देखे वहाँ पे राजस्थान जो था वो टॉप पे था पर्थमस्थान पे था तो दूसरा कतन आपका सत्य है और यह दि हम बात करें अन्य राजों की रैंकिंग जो भूम से गिरे हुए हैं तो राजस्थान के बाद तेलंगाना आता है और तेलंगाना के बाद हर्याना आता है तो तीन क्रम आपको याद आना चाहिए राजस्थान तेलंगाना और हर्याना तीसरी बात आती है आपकी हिमालाई राज्यों में उत्राखंड सीर्ष पे रहा जी हाँ हिमालाई राज्जों में उत्राखंड तीर्ष पे रहा उत्राखंड के बाद तिरपूरा और तिरपूरा के बाद हिमान्चल परदेश का क्रम आता है तो तीसरा भी आपका सत्य है चौथा कह रहा कि केंद सासित परदेशों में दिल्ली सियस पे रहा केंद सासित परदेशों के साथ साथ जो सहरी छेत्र है जैसे कि गोवा हो गया एक सिटी छेत्र है तो इन सब को मिला के जो रैंकिंग जारी की गई उसमें आपका बता दे कि दिल्ली टॉप पे था दूसरे अस्थान पे आपका गोवा था तीसरे अस्थान पे चंडीगर था तो ये भी आपका सत्य है मतलब 2, 3 और 4 सही है 2, 3 और 4 सही है मतलब ए विकल्प आपका सही उत्तर है तो इसको नोट कर लिजेगा 30 राज़ों में क्या रैंकिंग थी अस्थल रुद जो राज है उसमें क्या रैंकिंग थी केंसासित परदेशों में क्या रैंकिंग थी अलग-अलग पूछा जा सकता है तो नोट डाउन आपके पास होना चाहिए चले विक्रेता प्रदर्शन मूल्यांकन प्रडाली बेंडर प्रफार्मेंस इवाल्यूएशन सिस्टम हाल ही में निमलिकित में से किसके द्वारा प्रारम किया गया National High-Bage Authority of India Steel Authority of India Reliance Retail Limited या भारती Retail Limited किसके द्वारा इसुरू किया गया है विक्रेता प्रदर्शन मूल्यांकन प्रडाली ये आपको बताना है चार विकल्प आपके सामने हैं इन चारों में से कौन सा सही है उस पर आपको विचार करना है चले विचार करें इन चारों में से कौन सा सही है उस पर आपको विचार करना है चले ध्यान दीजेगा चार विकल्प आपके सामने है इन चारों में से कौन सा सई है वो आपको बताना है इसका सई उत्तर है National High Base Authority of India नहीं द्वारा ये किया गया है प्रारम किया गया है तो इसका विकल्प आपका सई उत्तर है चले एक्सिस बैंक के लिबर्टी सेविंग्स एकाउंट के बारे में निमलिकित में से क्या सई है हाली में एक्सिस बैंक ने एक लिबर्टी सेविंग्स एकाउंट खोला था इसके बारे में आपको बताना है कि क्या सई है अब आपको यह दिपता है एक्सिस बैंक के लिबर्टी सेविन एकाउंट के बारे में तो आप बताईए कहरा है कि यह ग्रांकों को परतिमाह 25,000 का नियूंतम बैलेंस बनाए रखने या बैंक के डेबिट कार्ड का उपियोग करके हर महिने समान राश खर्च करने का सामिल है तीसरा कह रहा है उत्पाद 35 बर से कम आयू के बेतन भोगी पेसेवरों के लिए उपलब्द है चोथा है उपरोक्त सभी इन में से कौन से सही है यह आपको बताना है अब एक्सिस बैंक के बारे में आपको पता होना चाहिए एक्सिस बैंक के लिबर्टी सेविंग से काउंट के बारे में पता होना चाहिए तो आपको बता दें कि इसके तीनों के तीनों विकल्ब सही है मतलब डी विकल्ब इसका सही उत्तर है इसमें क्या है कि मिनमम 25,000 रूपे आपको रखने पड़ेंगे यह आप 25,000 रूपे रखते हैं तो अपनी तरह का यह पहला एक प्रकार से एकाउंट है क्योंकि इसमें सालाना 20,000 तक का हॉस्पिटल कैस इंसुर किया जा रहा है इंसुरेंस दिया जा रहा है 20,000 रूपे तक का वार्सिक आप हॉस्पिटल कैस इसके माध्यम से ले सकते हैं लाब उठा सकते हैं और यह कोबिड-19 में भी कार करेगा कोब इतन भोगी होने चाहिए और आपकी जो आयू है वो 35 बर से कम होनी चाहिए ठीक है तो डी विकल्प इसका सही उत्तर है चलें इसको बताएं निम्लिकित में से किस आयाइटी संस्थान ने बहु उपियोगी माइक्रो प्रोसेसर मौसिक को निर्मित किया है मौसिक नामक परा निर्मित किया गया है यह आपको बताना है आपके बिकल्प हैं आयाइटी मुंबई आयाइटी दिल्ली आयाइटी मद्रा आसिया आयाइटी कानपूर चलें बताएं माइक्रो प्रोसेसर जिसको चीप बोलते हैं तो आपको बताना है चलें बताएं चले जब आप दीजेगा आपको बता दें इसको डेवलप किया है IIT मदरास ने और आपको बता दें छे चिप छे माइक्रो प्रोसेसर बनाने है इस योजना के अंतरगत इस प्रियोजना के अंतरगत और अभी तक तीन बन चुके हैं तीन कौन कौन से एक तो आपका हो गया माइक्रो प्रोसेसर मौसिक और अभी तक पूर में जो बने थे एक था माइक्रो प्रोसेसर अजीत दूसरा था माइक्रो प्रोसेसर सक्ती तो तीन अभी तक बन सुगे हैं एक माइक्रो प्रोसेसर अजीत माइक्रो प्रोसेसर सक्ती और माइक्रो प्रोसेसर मौसिक यह तीसरा है और अभी तीन और आने हैं तो वो तीन भी आपको पता होने चाहिए और अजीत किसने बनाया है या सक्ति किसने बनाया है मैंने बार बार बताया है और ये मार्च से मैं बताता आ रहा हूँ मार्च 2019 से मैं ये बताता आ रहा हूँ तो इसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए ठीक है चलें आगे बढ़ते हैं हाइड्रोजन इधन सेल के सम्मंद में निम्लिकित में से कौन सा कथन गलत है ये ग्रीन हाउस गैसों का कम उत्पादन करते हैं ये सहा उत्पादक के रूप में उस्मा और पानी का उत्सरजन करते हैं पारमपरिक दहन इंजन की तुल्ना में वो अधिक उर्जा कुसल है या पारमपरिक जीवासम इधन की तुल्ना में सस्ते पड़ते हैं इन में से कौन सा स्त्य है आपको बताना है चले बताएं हाइड्रोजन इधन सेल के सम्मंद में इन में से कौन से सही है ये आपको बताना है चले जबाब दीजेगा कौन सा सही है हाइड्रोजन इधन सेल के सम्मंद में क्या सही है इसमें से ये आपको बताना है और आपको सायद याद होगा कि हमारी संस्ता है NTPC NTPC ने दो सहरों के लिए एक लेह सहर था और एक आपका दिल्ली था लेह और दिल्ली के लिए अलग से इन्होंने बनाये थे बस बनाये थे वाहन बनाये थे जो दिल्ली और लेह के लिए थे जो हाइडरोजन से संचालित होते थे प्रदूसर्ण कम करते थे, सायद आपको याद हो और इस तरह की NTPC ने टोटल दस बसे बनाई थी, दस हाइडोजन बसों का निर्माड NTPC ने किया था, विसेश कर दो सहरों के लिए, एक लेह के लिए, एक दिल्ली के लिए तो निश्चित रूप से किसके लिए किया था, क्योंकि ये प्रदूसर्ण कम करते हैं, और अगर प्रदूसर्ण कम कर सकते हैं, तो इसका तात्पर क्या हो गया, कि ये ग्रीन हाउस गैसों का उत्पादन कम करते हैं, तो निश्चित रूप से ये ये विकल्प आपका सही उत्तर है और ये भी आपको पता होना चाहिए ये आपसे प्रशन में कभी पूछा जाए कि किस संस्था द्वारा लेह और दिल्ली के लिए दस हाइड्रोजन बसों का निर्माड किया गया तो वो आपकी संस्था है NTPC ये भी आपको पता होना चाहिए क्योंकि ये पूर्व के घटना करम है ठीक है तो आज की जो वीडियो थी वो यहीं पे समाप्त होती है आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे तब तक के लिए इसी प्रकार बने रहे हैं हमारे साथ और ये दी अच्छा लगता हो तो प्लीज लाइक, शेर और कमेंट आउस करें और इसी तरह से सेप्तमबर माह का आपका जो संपूर्ड करेंट अफेर्स है जल्द ही समाप्त हो जाएगा और फिर हम और आप ये भी जानते होंगे कि प्रते क Maxwell को आपको community टैब में मिल जाते हैं तो वहाँ पे जाना मत भूलिएगा प्रते क resignation क אבל आपके samfund तरह आप अपने community gaming देख सकते हैं तो प्लीज community टैब में जाएं और प्रते क दिन के करेंट अफेर्स को भी वहाँ से देखते रहे हैं और पुराना सेप्टमबर माहका आप वीडियो के मादम से रिवीजन करते रहे हैं तो यह पर अपनी चर्चा को विराम देते हैं धन्यवाद